हेलो गाईज, वलकाम बैक टू माई टूब चलेंग फिश्टाइल अटिसोर अब आज मैंने जो वालपेंडिंग का डिजाइन करूंगा वो एक 3D वालपेंडिंग डिजाइन है 3D स्पे वालपेंडिंग डिजाइन जो मोडन टाइप का आठ होता है उस तरह गाई आड मैंने आज वालपे करूंगा तो गाईज वीडियो को स्टार्ट से लेकर इन तक जोड़ोत देखना चलो वीडियो को स्टार्ट करते तो गाईज ये जो कलर का बटल दिख रहा है ये फैब्रिक या एक्रेलिक कलर का बटल है योलो कलर का बटल है ये जो कलर मैंने करूंगा इस फ डौ करने के बाद मैंने स्प्रे मेशिन में जो एर कम्परेसर का गान स्प्रे मेशिन है उस गान पर मैंने जो योलो कलार ही योलो के साथ थोड़ा ओरेंज और थोड़ा ब्लैक मिक्स करके एक योलो ब्राउन टाइप कलार मैंने किया हूं उसके बाद वो करने के बाद मैंने एक जो पेर का पत्ता है ना उस तरह के एक कार्डबोर क्रॉप किया हूँ उस cardboard को crop करके मैंने यह जो wall पे है उस cardboard के साथ और spray gun के साथ मैंने एक एक करके spray करके shadow बना रहा हूँ तो आप देखी रहे हो जो मैंने पत्ता किया ना जो cardboard का crop करके जो पत्ता किया उस पत्ते के ऊपर से मैंने spray machine से spray कर रहा हूँ एक एक करके मैंने पूरा जो ओल है उस ओल पे मैंने स्प्रे करके cover up करूँगा जहां जहां मैंने color pencil से draw किया हूँ flowers या कोई भी पत्ता किया हूँ वो जगा छोड़ कर मैंने हर जगा ये जो छोटा छोटा पत्ता मैंने spray कर रहा हूँ जो shadow कर रहा हूँ थोड़ा orange टाइप का जो yellow टाइप का brown color है जो मैंने mix करके मैंने जो color किया हूँ उस color से मैंने spray gun के मदश से मैंने spray करके shadow कर रहा हूँ पूरा उवाल मैंने लगभग cover up कर लिया तो पूरा उवाल cover up करने के बाद मैंने sea green color लेके और two inch fat brush लिया हूँ और acrylic color का sea green मैंने color लिया हूँ acrylic color कación green color नहीं होता है मैंने deep green और sky blue color mix करके sea green किया हूँ और two inch fat brush से मैंने जो ड्रॉ किया था ना color pencil से उस जगा को मैंने cover up कर रहा हूँ यह मैंने एक कोट कर रहा हूं उसके बाद डबल कोट करना होगा लेकिन डबल कोट का वीडियो मैंने नहीं दिखा होगा क्योंकि बहुत वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा इसलिए मैंने एक कोट का ही वीडियो मैंने दिखा रहा हूं आभी मैंने पिंग कलर क लेकिन जब मैंने यह वाल पेंटिंग कर रहा था तब मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने रेट और वाइड मिक्स करके मैंने पिंग कलर कर लिया था और पिंग कलर करके मैंने जो कलर पेंसिल से जो ड्रॉ किया था उसके उपर मैंने फास कोड कर रहा हूं फास कोड के बाद आ मैंने ये जो part कर रहा हूं ये part करने के लिए मैंने black color यूज़ किया हूं लेकिन black color के साथ थोड़ा blue mix कर रहा हूं क्यूफकी black के साथ थोड़ा blue mix करने के बाद black का जो साइन होता है न ओ थोड़ा चेंज होता है कालार थोड़ा चेंज होता है ओ अच्छा लगता है ब्लैक का कलर अच्छा दिखने लगता है इसलिए मैंने ब्लैक के साथ थोड़ा ब्लू मिक्स करके यह जो पाड है यह पाड मैंने कर रहा हूं और यह करने के लिए मैंने आपको अंदस से ज़्यादा से ज़्यादा आपको color mix कर लेना है क्योंकि उस color से यह पूड़ा wall जहाँ पर जहाँ पर ओज जो color होगा उस color को करना है इसलिए एक भर मिक्स कर लेना है क्योंकि बादा भर mix करोगे तो अच्छे से color नहीं आएगा same to same color नहीं हो पाएगा इसलिए बोल रहा हूँ जब mix करोगे ज़्यादा mix कर लिना ठीके और बहुत ज़्यादा करोगे तो color भी waste हो जाएगा इसलिए आप देख लेंगे कितना mix करोगे तो ये wall painting पूरा हो जाएगा तो इसके बाद जहाँ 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 जो भी मैंने color pencil टे ड्रॉ किया था वो मैंने जगा मैंने cover up कर रहा हूँ अब मैंने ये जो flower है ना ये मैंने flower कर रहा हूँ ये flower करने के लिए मैंने half inch fat brush यूज कर रहा हूँ और वो black color यूज कर रहा हूँ जो black के साथ थोड़ा blue mix करके मैंने किया हूँ वो यूज कर रहा हूँ और मैंने half inch fat brush यूज कर रहा हूँ तो guys उसके बाद मैंने जो और भी outside का जो color pencil से draw किया था वो मैंने कर लिया आभे मैंने बीच का एक flower कर रहा हूँ वो भी flower करने के लिए मैंने प्राइले outline कर लिया outline कर लिए के बाद मैंने थोड़ा बहुत detailing कर रहा हूँ इतना ज्यादा वीडियो long नहीं कर पाऊंगा ओ करूंगा तो 2 hours का या 3 hours का वीडियो हो जाएगा इसलिए मैंने वीडियो को first कर दिया और यह जो मैंने आभी कर रहा हूँ जो पत्ता कर रहा हूँ इस पत्त को करने के लिए मैंने हाप इंच फ्राइबस यूश करके पहले मैंने इस तरह के पत्ता का सेफ दिया फिस अंदर से एक line draw किया line draw करके करके इस तरह से line draw करने के बाद इस तरह का art हो जाता है यह एक modern type का art होता है इस तरह का art मेरे को पसंद दता है जहाँ पर करा हूँ ना उस घर का जो party है ना जो मालिक है उसका भी बहुत ही अच्छे से पसंद आया है इस wall painting का design तो अभी लगबग wall painting का design complete हो चुका है लेकिन wall painting का design आप देखो लगबग complete हो चुका है लेकिन यह जो wall painting का art है ना यह थोड़ा अलग type का wall painting का design है मैंने flower का कोई भी अलग से कोई color नहीं दिया हूँ black की color हूँ यह जो मैंने पहले background का एक shadow कर लिया था shadow करने के बाद ज्यादा ते ज्यादा मैंने black color ही यूश किया हूँ और एक या दो जगा मैंने pink color यूश किया हूँ और sea green color यूश किया हूँ और दो जगा मैंने yellow color यूश किया हूँ करके मैंने पूरा जो wall painting ही हो मैंने black color से किया हूँ तो गाई इस वाल पेंडिंग का डिजाइन को देखो कितना अच्छा हुआ है तो इस तरह का वाल पेंडिंग का डिजाइन आप करवाना चाते हो तो मेरे साथ कंटक करिए और आप खूद करना चाते हो तो आप वीडियो का अच्छे से देखो और गाई इस तरह का वाल पेंटिंग डिजाइन, 3D वाल पेंटिंग डिजाइन, 3D स्पे वाल पेंटिंग डिजाइन, वाल पेपर टाइप वाल पेंटिंग डिजाइन, modern art वाल पेंटिंग में देते रहूंगा, तो guys keep support me, stay home, stay safe, thank you so much, चलता हूं.